Hi everyone, this is Sohan Lal, your maths educator, और मैं स्वागत करता हूं आपका एक बार फिर से एक वेरी इंपॉर्टेंट वीडियो में। जो क्लास नाइन वाले बच्चे हैं, ऐसा नहीं कि सिर्फ क्लास नाइन में ही आपका ये टॉपिक यूज होगा, ये टॉपिक आपका जो है जितने भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स आप दोगे उन सभी में आपका ये काम आने वाला है। और आज का टॉपिक हमारा रहने वाला है लॉज ऑफ एक्सपोनेंट। अब आप लोगों ने एक छोटा सा काम करना है, इस वीडियो को लाइक करना है, शेयर करना है, और जितने फ्रेंड्स को आप जो है ये वीडियो भेज सकते हो उनको जरूर भेजना बेटा, ताकि मैक्सिमम नंबर ऑफ स्टूडेंट्स जो है इस टॉपिक को अच्छे से कर सके बेटा। तभी हमारा जो मोटिव है कौन सा निर्माण द फाउंडेशन, वो हाँ जी बेटा सफल हो पाएगा। तो स्टार्ट करते हैं बेटा, टाइम वेस्ट ना करते हुए। तो टॉपिक है हमारा लॉज ऑफ एक्सपोनेंट, काफी इंपॉर्टेंट ये टॉपिक है। अब इसमें क्या है देखिए बेटा, आज का जो क्लास है ज्यादा लेंथी आपका नहीं रहने वाला। तो क्या है बेटा जी, हाँ जी बच्चे, जैसे कई बार होता है ना बेस सेम है, जैसे एक ही पावर एम है एक ही पावर एन है, हम यहाँ से चेक कर पा रहे हैं बेस सेम है, तो एक ही पावर एम मल्टीप्लाई एक ही पावर एन, ये बन जाएगा एक ही पावर एम प्लस एन। साथ साथ एग्जाम्पल करते चलेंगे, मान लिया सेवन की पावर थ्री है और इधर सेवन की पावर नाइन्टी सेवन है, तो हम इसको कैसे लिख सकते हैं बेटा जी, सेवन की पावर हंड्रेड। ठीक है, तो इसको हमें थ्री टाइम मल्टीप्लाई करने का जरूरत नहीं है, नाइन्टी सेवन नहीं करने का जरूरत है। हमने देखना है भी इनका बेस सेम था, तो इसको हम कैसे लिख सकते हैं भी सेवन की पावर ये हमारा हंड्रेड लिखा जा सकता है। ठीक है, ऐसे ही डिवाइड में भी सेम रहता है, बेस सेम है तो डिवाइड में जो हमारी पावर है वो सब्ट्रैक्ट हो जाती है, ए की पावर एम डिवाइडेड बाय ए की पावर एन, तो ये बन जाएगा एम माइनस एन। एग्जाम्पल साथ साथ लेते चलेंगे बेटा, ये फर्स्ट का एग्जाम्पल था। हाँ जी, जैसे आपके पास है 91 raise to power 73 divided by 91 raise to power 28। अब ऐसा क्वेश्चन आपका आ गया, तो इसको हम कैसे लिख सकते हैं? फर्स्ट ऑफ ऑल तो हम इसको लिखेंगे 98 की, 91 की पावर 73 है, 91 की पावर 28। अब बेस सेम है दोनों के, तो इसको हम लिख सकते हैं 91 raise to power 73 minus 28। ठीक है, ये आपका लिखा जा सकता है 91 raise to power 73 minus 28। तो आंसर क्या आ जाएगा बेटा आपका 91 और उसको माइनस करते हैं 28, ये 45 आ जाएगा, तो 91 की पावर 45। तो ऐसे हम इसको सॉल्व कर सकते हैं, लेकिन उसको आप, इसके लिए आपको जो है लॉज ऑफ एक्सपोनेंट अच्छे से क्लियर होने चाहिए। ठीक है बेटा जी, ये हो गया सेकेंड। लेकिन ये कब आपका एप्लीकेबल होगा, जब आपका बेस सेम है, तो मल्टीप्लाई में पावर ऐड होती है और डिवाइड में पावर सब्ट्रैक्ट होती है। ठीक है बेटा, इसके बाद हम आगे बढ़ते हैं बेटा। नेक्स्ट पे चलते हैं, इनको एक बार रफ कर लेता हूँ ताकि अगले उसके लिए हमारे पास जगह बच जाए। तो नेक्स्ट क्या है मेरे बच्चे? पार्ट थ्री में क्या है? ए की पावर एम इंटू एन ये काफ़ी इंपॉर्टेंट रहता है। तो इसको हम एम इंटू एन लिख सकते हैं। जैसे आपके पास है x raise to power four और पूरे की पावर थ्री तो इसको हम ऐसा लिख सकते हैं फोर इंटू थ्री तो x की पावर ट्वेल्व तो x की पावर ट्वेल्व आपका ये लिखा जा सकता है, ठीक है? तो ये आपका बन जाएगा बेटा जी x की पावर ट्वेल्व ठीक है? आगे है बेटा a की पावर भी एम है, b की पावर भी एम है। अब हमारे पास बेस सेम नहीं है, अब पावर सेम है। तो मल्टीप्लाई में इनको हम एक साथ लिख सकते हैं। जो हमारा आ, ये था ना a इंटू बी की पावर m लिखा जाएगा ये। A इंटू बी की पावर m इसको हम ऐसे लिख सकते हैं बेटा a इंटू बी की पावर m ठीक है? जैसे हमारे पास है काफ़ी बार आप लिखते हो बेटा आपका सेवन की पावर फोर है इंटू एट की पावर फोर तो इसको हम एक साथ लिख सकते हैं सेवन इंटू एट की पावर फोर तो ये फिफ्टी सिक्स की पावर फोर आ जाएगा। इसको रिवर्स में भी हम लिख सकते हैं भी फिफ्टी सिक्स की पावर फोर है तो ये आपका लिखा जाएगा सेवन की पावर फोर इंटू एट की पावर फोर। हो गया ना इजी लेकिन ये इजी कब बन पाएगा? जब आपको सारे लॉज ऑफ़ एक्सपोनेंट अच्छे से क्लियर होंगे। अब ये चीज़ डिवाइड में भी होती है बेटा। अब ए की पावर एम है डिवाइड बाय बी की पावर एम है तो इसको हम क्या लिखेंगे? ए बाय बी की पावर एम जैसे x raise to power seven और y raise to power seven तो कैसे लिख सकते हैं? इसको हम लिख सकते हैं x by y raise to power seven. अच्छा एक चीज़ का ध्यान रखना है, ये आपका मल्टीप्लाई और डिवाइड में ये एप्लीकेबल है, प्लस माइनस में एप्लीकेबल नहीं है। ऐसा मत करना x की पावर फोर और y की पावर फोर तो इसको हम x प्लस वाई की पावर फोर नहीं लिख सकते, ये इसके इक्वल नहीं होगा। तो ये आपका एप्लीकेबल सिर्फ़ प्लस मल्टीप्लाई और डिवाइड में होता है, प्लस और माइनस में एप्लीकेबल नहीं होता। ठीक है बेटा जी? ठीक है बच्चे, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्या है मेरे बच्चे? नेक्स्ट है किसी की पावर नेगेटिव है, उसका रेसिप्रोकल कर दो तो पॉजिटिव हो जाएगा, है ना? कहते हैं ना शीर्षासन से हमारे जो नेगेटिव थॉट्स होते हैं ना, वो सारे पॉजिटिव हो जाते हैं, है ना? जैसे हमारे पास क्या है, x की पावर माइनस सेवन है तो मैं इसको लिख सकता हूँ वन बाई एक्स की पावर सेवन, ऐसे लिख सकते हैं, या वन की जितनी मर्ज़ी पावर लिख लो, इसको मैं ऐसे भी लिखूँगा तो कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा इसमें, ठीक है? तो ये वन बाई एक्स की पावर सेवन भी लिखा जा सकता है, ठीक है बेटा जी? आगे बढ़े मेरे बच्चे, तो नेक्स्ट क्या है, ये सब हम कर चुके हैं। ए की power zero equals to one. काफी सारे बच्चे रहते हैं, सर ये वन क्यों आता है? काफी बच्चे पूछते भी है, सर ये किसी की पावर जीरो होती है ना, इसका वैल्यू वन क्यों आता है, क्या लॉजिक है इसके पीछे, इसके पीछे क्या लॉजिक है? तो वो लॉजिक मैं आपको बताने वाला हूं। आज वो लॉजिक भी कर लेते हैं और आप अपने फ्रेंड्स को, अपने सभी दोस्तों को इसके बारे में जरूर बताएं, अपने बड़े भाई बहन को भी बताएं भाई किसी की पावर जीरो है ना, उसका वैल्यू वन क्यों होता है, तो उसके पीछे का लॉजिक क्या है वो अभी हम करने वाले हैं। तो क्या है बेटा जी, जैसे x की पावर जीरो अभी मैंने कहा वन होता है, तो कैसे लिख सकते हैं, मैंने कहा ना x की पावर जीरो, जीरो कब आएगा, मैंने इसको लिख लिया a माइनस ए, ठीक है। अब डिवाइड में पावर सब्ट्रैक्ट होती है ना, तो इसको मैं ऐसे लिख सकता हूं x की power a divide by x की पावर a, हो गया ना गुड डे, क्योंकि माइनस किया था हमने, कब किया था, डिवाइड में किया था, जब डिवाइड में होता है तो माइनस में आ जाता है, तो इसको वापस लिख दिया हमने, तो ये कैंसिल हो गया ना, तो वैल्यू क्या आ गई, वन आ गई। इसलिए कोई भी नंबर है उसका पावर जीरो है तो वैल्यू हमेशा वन आता है, ठीक है बेटा जी, तो वैल्यू हमेशा वन आता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं मेरे बच्चे, तो ये तो हो गया लॉज ऑफ एक्सपोनेंट। अब ये एक और इंपॉर्टेंट आपका लॉज ऑफ रेडिकल्स। रेडिकल्स क्या होते हैं, हमेशा ये हमारे जो सर्ट्स है एक इरेशनल नंबर्स होते हैं, मतलब उनका जो है ना, जैसे मैंने लिखा है या एन, एनथ रूट लिखा है ए का, और ये जो ए है ना ये कभी भी किसी की पावर एन नहीं हो सकती। ए को हम जो है बी की पावर एन की फॉर्म में नहीं होना चाहिए, यदि ऐसा होगा तो एन से एन कर जाएगा तो हमारा इरेशनल हो जाएगा, ठीक है बेटा जी। तो ये इरेशनल होते हैं हमेशा, ठीक है। तो इनकी जो अभी हमारे जो लोज हैं, जैसे हमने एक्सपोनेंट के पढ़े थे, ऐसे रेडिकल्स के भी आते हैं। तो ये मैं आपको करवा देता हूं, इससे क्वेश्चंस भी कम करेंगे इसके बाद में। ये एन की पावर ए, ये एनथ रूट है ए की पावर एन का, तो इसको हम क्या लिखेंगे, n into one by n, n से एन कैंसल, तो क्या आ गया, ए के इक्वल होगा। जैसे मैंने लिखा x की पावर फोर का फोर्थ रूट, तो ये वैल्यू हमारी x के ही इक्वल होगी, ये वैल्यू हमारी है ना x के ही इक्वल होगी, ठीक है बेटा जी। तभी तो हम करते थे, आपको आपके टीचर ने बताया था ना भी स्क्वायर का स्क्वायर रूट है, जैसे मैंने एक्स स्क्वायर लिखा, यहाँ पे स्क्वायर रूट लगा दिया, तो ये कैंसिल हो जाता है, तो एक्स के इक्वल आता है मेरे बच्चे, ये हमारा एक्स के इक्वल आता है, ठीक है। तो आगे बढ़ते हैं भाई, नेक्स्ट क्या है, एनथ रूट है ए इंटू बी का, इसको भी हम अलग अलग लिख सकते हैं, ए का एनथ रूट, बी का एनथ रूट, मल्टीप्लाई में है, डिवाइड में भी ऐसे कर सकते हैं। ए बाई बी का एनथ रूट है तो इसको लिखेंगे nth root of A divided by nth root of B, जैसे, ठीक है बेटा जी, क्लियर है? हाँ बच्चे, जैसे हमारे पास है इधर हमारे पास सिक्स है, तो इसको मैं क्या लिख सकता हूं, टू इंटू थ्री, तो ये हमारा root two multiply root three होता है, बिल्कुल होता है, ठीक है, क्लियर है बेटा। यदि मैं यहाँ फोर्थ रूट लिखता हूं टू का, तो यहाँ पे भी fourth root of two, fourth root of three, इसके इक्वल होगा, ठीक है। ऐसे ही हमारा क्या है बेटा जी, नेक्स्ट क्या है, ये आपका जैसे कंटिन्यूटी में आता है, M M S root of N S root of A तो ये हमारे मल्टीप्लाई हो जाएँगे। M N M N S root हो जाएगा ए का। जैसे अब हमारे पास क्या है? Square root of square root of four क्या लिखेंगे उसको बेटा? तो ये भी वन बाय टू ये भी वन बाय टू तो क्या हो जाएगा? तो फोर का क्या हो जाएगा? ये वन बाय फोर हो जाएगा। One by two one by two तो ये फोर्थ रूट हो जाएगा। ये आपका फोर्थ रूट हो जाएगा। या आप इसको लिखना चाहो तो one by two into one by two लिख सकते हो। इसको मैं एक बार लिखना आपको बता देता हूँ बेटा। यदि हम इसको लिखें, जैसे ये फोर है फोर का बल्कि फोर की बजाय ना, चलो फोर का थर्ड रूट, फोर का third root, again third root, ऐसे। तो इसको मैं कैसे लिख सकता हूँ? पहले इसको लिखता हूँ मैं। इसको मैंने लिखा फोर की पावर वन बाय थ्री। अब इसको लिखेंगे बेटा तो ये मेरा बन जाएगा फोर की power one by three into one by three. तो ये वन बाय नाइन हो गया ना, तो ये फोर की पावर वन बाय नाइन हो गया ना, जिसको हम ऐसे लिख सकते हैं नाइन्थ रूट ऑफ़ फोर। ठीक है बेटा जी, तो I hope भी आप सभी को ये वाले जो लोज हैं सब क्लियर हो गए हैं। ये लोज सबको क्लियर हो गए हैं बेटा। अब जैसे इसमें क्वेश्चन आ जाता है ना, अब इसमें क्वेश्चन आता है अरेंज, ये वाला क्वेश्चन काफी देखने को मिलेगा आप लोगों को। Arrange three four six in ascending order. इसको आपने ना असेंडिंग ऑर्डर में लिखना बेटा, इसको आप जो है असेंडिंग ऑर्डर में लिखेंगे। अब कई बच्चे तो कहेंगे सर सबसे बड़ा तो हमारा सिक्स हो गया, फिर फोर हो गया, फिर थ्री हो गया, कैसा सही है? तो इनको सॉल्व करने का क्या तरीका है? जैसे इसको मैं लिखता हूं, ये थ्री की पावर वन बाय टू है, ये फोर की पावर वन बाय थ्री है, ये सिक्स की पावर वन बाय फोर। अब हम क्या करेंगे बेटा जी, इनका जो एन एस रूट है ना वो सेम बनाएंगे, मतलब ये डिनोमिनेटर सेम बनाते हैं। तो इसको क्या लिखेंगे बेटा, इसको मैंने क्या किया, सिक्स से मल्टीप्लाई सिक्स से डिवाइड। इसको क्या किया बेटा, वन बाय थ्री है, फोर से मल्टीप्लाई फोर से डिवाइड, ये सिक्स था ना, थ्री से मल्टीप्लाई थ्री से डिवाइड, ऐसा कुछ आ गया। तो ये मेरा क्या बना है बेटा, ये बन जाएगा थ्री की power six by twelve, four की power four by twelve, six की पावर थ्री बाय ट्वेल्व। ये बाय ट्वेल्व बाय ट्वेल्व आया है तो इनके नाम का तो लग जाएगा twelfth root. Twelfth root of three की power six, twelfth root of four की power four and twelfth root of six की पावर थ्री, ऐसा आ गया बेटा जी। अब इसको बड़ा इजीली जो है हम कंपेयर कर सकते हैं, क्योंकि ये तो कोई मैटर नहीं करता क्योंकि सभी का ट्वेल्थ रूट है। थ्री की पावर सिक्स कितना हो गया बेटा, हाँ जी सेवन ट्वेंटी नाइन, ठीक है।
फोर की पावर फोर कितना हुआ बेटा? टू फिफ्टी सिक्स सिक्स की पावर थ्री कितना हुआ बेटा? टू हंड्रेड सिक्सटीन अब ये देखो, आप सबसे बड़ा इसको कह रहे थे, ये सबसे छोटा हो गया। ये हमारा सबसे छोटा हो गया। तो ये फ़र्स्ट नंबर पे आया, ये हमारा सेकंड पे आया, ये थर्ड पे आया। उल्टा हो गया ना? तो असेंडिंग ऑर्डर में सबसे पहले ये आएगा फोर्थ रूट ऑफ़ सिक्स फिर हमारा थर्ड रूट ऑफ़ फोर और बाद में सबसे बड़ा कौन सा है? स्क्वायर रूट ऑफ़ थ्री ठीक है? ऐसे हम इसको लिख सकते हैं बेटा जी। ठीक है बेटा जी? कोई प्रॉब्लम है मेरे बच्चे? बताओ जल्दी। हाँ बेटा, बोलो बोलो बेटा। तो ऐसे ये आपका काफ़ी काम आने वाला है, ठीक है बेटा? अब आपकी एक्सरसाइज कर लेते हैं। आपकी जो एक्सरसाइज है, जो आपका एक्सरसाइज है वो कर लेते हैं बेटा। क्या है आपका एक्सरसाइज? देखो बेटा, अब वन बाय वन हम सब क्वेश्चन करने वाले हैं। फाइंड तो इसको सॉल्व करना है 64 raise to power one by two. पहले तो 64 को हम कैसे लिख सकते हैं? 8 की power two into one by two. अब कैसे, अभी मैंने आपको लिखवाया था ना भी ए की पावर एम है, पूरे की पावर एन है, तो कैसे लिखेंगे उसको? ए की पावर एम एन। तो इसको मैं कैसे लिखूँगा बेटा? Two into one by two, two से टू कैंसिल, तो आंसर एट आ गया। तो आपका आंसर जो है एट आ जाएगा बेटा जी, ठीक है। ऐसे ही नेक्स्ट है thirty two raise to power one by five. तो थर्टी टू क्या है बेटा? मैं चेक कर पा रहा हूं, थर्टी टू हमारा टू की पावर फाइव होता है और पूरे की पावर वन बाई फाइव है, तो इसको कैसे लिखेंगे? टू की power five multiply one by five, five से फाइव कैंसिल, तो आंसर टू आ गया। हो गया ना बिल्कुल इजी, हो गया ना बेटा बिल्कुल इजी। इसके बाद हम बात करते हैं नेक्स्ट की, 125, 125 का वन यानी कि थर्ड रूट है, थर्ड रूट है इसका, ठीक है। तो 125 हमारा होता है फाइव की पावर थ्री। तो अब क्या है बेटा जी, फाइव की पावर थ्री मल्टीप्लाई थ्री से थ्री कैंसिल, तो फाइव आंसर आ गया, तो इसका आंसर फाइव आ गया, ठीक है बच्चे। तो इसका आंसर आपका फाइव आ जाएगा, ठीक है बेटा। आगे बढ़ते हैं बेटा, second question, find nine raise to power three by two. तो ये है आपका nine raise to power three by two. तो इसको हम कैसे लिख सकते हैं? पहले तो नाइन को लिखे, नाइन होता है थ्री की पावर टू, पूरे की पावर थ्री बाय टू है, तो ये हो जाएगा three into two into three by two, two से टू कैंसिल, तो ये क्या हो गया बेटा, थ्री की पावर थ्री ट्वेंटी सेवन।
ठीक है बेटा, तो आपका आंसर आ जाएगा ट्वेंटी सेवन। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट है thirty two, thirty two raise to power, हाँ बेटा thirty two raise to power two by five. तो थर्टी टू को हम लिख सकते हैं टू की पावर फाइव, ठीक है, तो ऐसे हम इसको लिख सकते हैं, फाइव से फाइव कैंसिल, टू की पावर टू जो कि फोर होगा बेटा, तो टू की पावर टू है जिसका वैल्यू क्या आएगा, फोर आएगा। तो ऐसे हम इसको सॉल्व कर सकते हैं। नेक्स्ट क्या है बेटा जी, नेक्स्ट है four raise to power three by four. जो नेक्स्ट है आपका वो है four raise to power three by four, sixteen है सॉरी, sixteen raise to power three by four. तो सिक्सटीन को हम कैसे लिख सकते हैं, सिक्सटीन हमारा आ सकता है टू की पावर फोर, फैक्टराइज करके आप लिख लेना इसको बेटा, four into three by four, four से फोर कैंसिल, टू की पावर थ्री और टू की पावर थ्री आपका एट होगा। ठीक है, इसका वर्कशीट मैं आपको दे दूँगा बेटा। वर्कशीट आपका जो है, जो बच्चे अभी क्लास, अ, ये वीडियो देख पा रहे हैं, हमारा Telegram Channel जरूर ज्वाइन कर लेना बेटा, तो उसके बाद आपको इसका, अ, वर्कशीट मिल जाएगा, असाइनमेंट। ठीक है, हाँ बेटा, one twenty five raise to power minus one by three आ गया ना। तो क्या लिखेंगे, इसका आंसर आपने खुद से बताना है, इसका आंसर कमेंट सेक्शन में आप सॉल्व करके बताएँ। चलिए क्वेश्चन थ्री पे चलते हैं बेटा, क्वेश्चन थ्री पे चले बेटा। तो क्वेश्चन थ्री क्या है बेटा जी, क्वेश्चन थ्री है, हाँ बेटा क्वेश्चन थ्री है two raise to power three by two, two raise to power three by two multiply one, uh, two raise to power one by five. अब हम यहाँ से चेक कर पा रहे हैं, मल्टीप्लाई में पावर ऐड होती है, हो गया ना। तो यहाँ इनको ऐड करना है फ्रैक्शन से बेटा, तो एलसीएम टेन आ गया, टेन को टू से डिवाइड करेंगे फाइव थ्री जा फिफ्टीन, टू से करेंगे, अ, फाइव से करेंगे टू आ जाएगा बेटा। ठीक है बेटा, three by two, uh, two by three था, सॉरी ये मैंने थोड़ा इसको, अ, रॉन्ग ले लिया, एक मिनट रुको। ये टू की पावर टू बाई थ्री है बेटा, वेट, मल्टीप्लाई टू की पावर वन बाई फाइव। ठीक है, अब मल्टीप्लाई में पावर ऐड होते हैं, तो टू की पावर ये फिफ्टीन एलसीएम, फिफ्टीन को थ्री से डिवाइड करेंगे फोर, फोर टू जाए एट, फिफ्टीन को फाइव से डिवाइड करेंगे बेटा थ्री, तो टू की पावर एट और इलेवन, एट और थ्री इलेवन हो गया फिफ्टीन। इसको हम यदि रेडिकल फॉर्म में लिखें तो ऐसे लिखा जाएगा two raise to power eleven and fifteen root, ऐसे इसको रेडिकल फॉर्म में लिखेंगे। ठीक है बेटा जी, ऐसे हम इसको जो है रेडिकल फॉर्म में लिखेंगे।
ठीक है बेटा? हाँ जी। हाँ बेटा, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट है one by three raise to power seven और होल पावर है इसका, होल पावर है सेवन, थ्री की पावर थ्री है, तो ये हम ऐसे लिख सकते हैं इसको, इसको जो है हम पावर थ्री और पूरे की पावर सेवन, तो ये वन बाई थ्री की पावर ट्वेंटी वन, तो ये आ जाएगा आपका वन बाई थ्री की पावर ट्वेंटी वन। ठीक है बेटा? तो ऐसे ही नेक्स्ट है eleven raise to power one by two. अब देखो ये डिवाइड में आ गया आपका बेटा, तो ये आपका डिवाइड में आ गया बेटा, eleven raise to power one by two, eleven raise to power one by four. तो डिवाइड में पावर सब्ट्रैक्ट होती है बेटा जी, तो ये बनेगा आपका eleven raise to power one by two minus one by four. तो ये फोर एलसीएम, फोर को टू से डिवाइड करेंगे टू माइनस वन, तो ये इलेवन की पावर वन बाय फोर आ जाएगा बेटा। तो ये इलेवन की पावर ये वन बाय फोर आएगा, जिसको हम जो है रेडिकल फॉर्म में ऐसे लिख सकते हैं, fourth root of eleven, fourth root of eleven, इसको हम ऐसे लिख सकते हैं। ठीक है बेटा? हाँ जी, आगे बढ़े। नेक्स्ट क्या है, seven raise to power one by two multiply eight raise to power one by two. तो ये भी आपका मल्टीप्लाई में है, देखो बेटा। और अब हमारा क्या है, पावर सेम है। देखो सभी हमारे जो है ना, वो जो हमने एक्सपोनेंट के रूल पढ़े थे वो सब यूज हो रहे हैं। तो सेवन इंटू एट इसकी पावर वन बाय टू, तो ये मल्टीप्लाई कर लेना, fifty six raise to power one by two. One by two का मतलब होता है स्क्वायर रूट, यहाँ पे टू लगाने का जरूरत नहीं होता, इसका मतलब ही होता है तो ये सेकेंड रूट है। ठीक है बेटा जी, तो ये आपका टॉपिक था बेटा जी। बाकी इसके कुछ क्वेश्चंस मैं आपके ग्रुप में डाल दूंगा बेटा, कुछ क्वेश्चंस आपके ग्रुप में डाल दूंगा, जो आपका टेलीग्राम ग्रुप है वो सब ज्वाइन कर लेना, और अपने सभी फ्रेंड्स को इस चैनल के लिए आपने रेकमेंड करना है भी वो सब बच्चे इस चैनल को ज्वाइन करें और अपना क्लास नाइन का जो सिलेबस है वो तो कंप्लीट आप कर ही पाएंगे, साथ साथ आपका फाउंडेशन भी स्ट्रांग होगा। ठीक है बेटा जी, मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में बेटा, bye bye and take care.